दोस्तो हर साल लाखों स्टूडेंट्स अलग अलग तरह के एजुकेशनल कोर्सिस को कम्प्लीट करने के बाद में टीचर बनने की रहा पर चल निकलते हैं और टीचर बनना चाहते हैं क्योंकि टीचर बनना अपने आप में ही एक सम्मान जनक बात होती है आप D.A.L.E. करो या B.A.D. करो दोनों ही कोर्सिस को करने के बाद में आपको C.T.E.T. का एकजाम देना पड़ता है जो Central Teacher Elegibility Test के नाम से आप जानते हो मतलब Central Level ये एकजाम होता है एक बार एकजाम पास कर लिया लाइफ टाइम दोवरा पास करने की जरूरत नहीं होती आप Elegible हो जाते हो पर कोशन ये आता है किसर हम D.A.D. करें मतलब D.A.D. या D.A.D. करें या फिर हम B.A.D. करें B.A.D. की बात करें एक Bachelor Degree है आप D.A.D. करते हो डिपलोमा है दोनों में से करने के बाद कौन सा बैस्ट है किसकी अच्छी विकेंसिस आती है कौन से अच्छी युनिवर्सटी किस कोर्स के लिए अवलेबल है कौन सा कोर्स हम करें जो इजीली हमें जॉब दिलवादे मतलब जॉब औरियंटी टाइप आप कोर्स हो किसको करने में ज़दा परिशानिया हमारे सामने नहीं आएंगी या कौन से अच्छे संस्थान है ऐसे बहुत सारे सवाल आपके दिल में आते हैं और ऐसे कई सारे जो सवाल आपने पहले भी हमसे पूछे हैं अलगले तरह से NCD पर हमने वीडियो बनाया NCD काउंसलिंग कैसे काम करती है, seated exam कैसा होता है, किस तरह दिया जाता है सब पर हमने आज तक आपके सवालों के जवाब देने कोशिश की है आज हम इस पर भी बात करेंगे कि D.A.L.E. और B.A.D. में डिफरेंस क्या होता है या फिर हम कहें D.A.D. या B.A.D. में डिफरेंस क्या होता है जादा कुछ जानने के लिए डिफरेंस बिट्वीन D.A.L.E. और B.A.D. दोस्तों बने रही है हमारे इस वीडियो के साथ नमस्का दोस्तों फिर एक बार आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूँ अपने इस यूटूब चैनल पर जिसका नाम है Counseling India और मेरा नाम है विरिंदवर्मा जैसा आप सभी जानते हैं हम देश-विदेश की यूनिवर्स्टी इंडिया पर जाकर आप देखें और इस चैनल पर सभी कोर्सिस के बारे में आपका information जरूर मिलेगी जितने भी कोर्सिस इंडिया या abroad से कराए जाते हैं दोस्तो education से related कोई भी उनिवर्स्टी हो कोई भी कॉलिज हो कोई भी कोर्स हो आपको maximum वीडियो हमारे इसी चैनल पर मिल जाएंगी क्योंकि हम इस चैनल पर सिर्फ और सिर्फ educational वीडियो लेकर आते हैं और ऐसे बहुत सारे आपके सवाल जो आपको जवाब यहाँ वाँ से नहीं मिलते सर्च करने से नहीं मिलते उन सब सवालों के हम जवाब देते हैं सबसे पहले दोस्तों आप यह जान लीजिये कि D.L.Ed. और B.Ed. में डिफरेंस क्या है D.L.Ed. जो आप कोर्स कर रहे हो वो बारवी के बाद या कुछ उनिवस्टीज में ग्रेजिशन के बाद भी करा जाता है पर होता दो साल का है डिप्लोमा इन एलिमेंटरी एजुकेशन या D.Ed. की हम बात करें डिप्लोमा इन एजुकेशन डिप्लोमा कोर्स होता है यह और वहां B.Ed. की बात करें तो बैचलर इन एजुकेशन बैचलर इन एजुकेशन वहां पर यह डिग्री कोर्स है यहां यह डिप्लोमा कोर्स है दोनों में डिफरेंस तो है ही एक को complete करने के बाद में 1st to 5th तक को आप बढ़ाते हैं और एक को complete करने के बाद में आप यहाँ पे 6 से लेकर 10 तक को बढ़ाते हैं दोनों में बहुत difference है हाला कि 12 तक भी बढ़ा सकते हो वो एक लक्सेनरियो है उस पर हमका भी द्वारा बात कर लेंगे दोनों ही course करने के बाद में क्या course complete करते ही आपको नौकरी मिल जाएगी ऐसा नहीं होता course complete करते ही कुछ हो सकता है कि private संस्थान आपको नौकरी दे भी दे बर जातर जो student इस course को complete करते हैं D.A. complete करें या B.A. complete करें complete करने के बाद वो government teacher बनना चाहते हैं फिर contract पर भी बहुत सारे students जॉब करते हैं बहुत सारे private school में भी जॉब करते हैं पर आपको जॉब ऐसे ही नहीं मिलेगी CTET exam क्लियर करना होगा और दोस्तों अपने देश में नौकरी के या फिर vacancy के क्या हालात हैं आप कुछ इस तरह समझ सकते हैं UP में उत्तर प्रदेश में एक police messenger की vacancy आई थी उस vacancy में काम सिर्फ इतना सा था कि आपको एक थाने से दूसरे थाने में फाइले, papers ये साब पहुचाना होता था उसकी basic eligibility क्या थी? सिर्फ 5th class pass 5th class pass होना चाहिए, एक cycle होना चाहिए तो आप इस police messenger की जो duty थी उसके लिए कर सकती है अब दोस्तों सोचने वाली बात है आप दंग रह जाओ के सुनकर उसमें total अगर बात करें न हम लोग जिर लोगों ने apply किया total एक लाख लोगों ने apply किया था जिसके अंदर से अगर देखो तो लगभग 3700, 3700 आवेदक PhD होल्डर थे मतलब 5th class pass की vacancy में 3700 जो लोग applicant थे वो PhD होल्डर थे और लगभग 50,000 से भी ज्यादा जो लोग आवेदक थे जोनोंने आवेदन दिया था वो graduate थे और दोस्तों लगभग 28,000 जो आवेदन आये थे वो essay थे जो कि PG थे, post graduate pass थे post graduation उन लोगों ने किया हुआ था तो हम बात करें नोकरी की नोकरी एक chapter अलग है दोस्तों उस पर कभी हम दुआरा बात कर लेंगे पर हम फिलाल आपसे ही जनना चाहते हैं कि अगला वीडियो किस topic पर, किस course पर किस university पर या किस college पर आप चाते हो हमसे या फिर आप क्या चाते हो जानना education के बारे में comment box में आप जरूरू बताना हम उस पर एक वीडियो लेकर आएंगे और आपके सब तरह के doubts को clear करने कोशे जरू करेंगे दोस्तों आप किसी भी university के बारे में जानना चाते हो चाहे वो private university हो government university हो या dim to be university हो या फिर आप किसी भी college के बारे में detail जानना चाते हो या किसी भी board के बारे में आप जानना चाते हो फिर चाहे वो national हो मतलब हिंदुस्तान में जो board चलते हैं, universities चलते हैं colleges चलते हैं या फिर abroad का हो मतलब कि जितने भी students abroad जाते हैं, विदेश में जाते हैं education लेने के लिए, किसी भी college में या किसी भी university में, उन सभी की जो detailed videos हैं, वो सभी videos आप हमारे दूसरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, जिसका नाम है University India और उसका link हमने description box में दिया हुआ है, इस channel पर counseling India पर सिर्फ आपको courses पर बनी वी video मिलेंगी, जो courses इंडिया में कराये जाते हैं, या फिर आप abroad करने के लिए जाते हैं, और आप अभी जाकर उस channel को subscribe कर लें, ताकि जो भी upcoming videos आती है, universities, colleges और boards पर आपको सबसे पहले मिल सके, CTAD की full form क्या होती है, Central Teacher Eligibility Test, इस test को देना अनिवारे है, जो Central Level एक test है, अलाकि आपके state में भी अलग-अलग नामों से इसको बोला जाता होगा, बट ये exam देना अनिवारे है, आपने एक बार पास कर लिया, lifetime validity होती है इसकी, आप एक बार पास कर लो, दुबारा exam देने की नहीं, ये एक तरह का exit test है, या कुछ यूं कहिए, कि filtration test है, मतलब कि filter करते है students को, कि कौन student इसके लिए eligible है, और कौन नहीं, मतलब जो पास करके आये हुआ भी आपनी, डियेड या बियेड, कौन पढ़कर आया है, और कौन ऐसे ही आ गया सिर्फ degree को लेकर, और उसी के लिए जो CTAT हर साल जो exam होता है, दोस्तों, उसके आकड़े बड़े चुकाने वाले हैं, लोग पास नहीं कर पाते हैं इस जिली CTAT को, अभी भी हम 2021 जनवरी के अगर हम देखें आकड़े को, सिर्फ 33% ही पास कर पाये थे, पेपर 1 वाले, और सिर्फ और 21% ही पास कर पाये थे, ले लेट करके आए हो, तो लेवल 1 या पेपर 1, और जैसे ही आपने लेवल 2 किया, वहाँ पर B8 कम्पलीट करने के बाद आप दोगे, जिसके लिए आप TGT बनोगे, उसके लिए लेवल 2 या फिर पेपर 2, बात दोनों एक ही है, मैं बात करो पेपर 2 की 21% रिजल्ट आया था, शिर्फ और सिर्फ 2021 में, और हम बात करें पेपर 1 की, तो यहाँ सिर्फ और सिर्फ 33% रिजल्ट आया था 2021 में, तो इतना आसान एक्जाम नहीं होता ही, अब दूसरा हम बात करते हैं कि D.E.A.D. और B.E.D. के अंदर हम बात करें किस तरह से एक्जाम होते हैं, हम बात करें दोस्तों B.E.D. की तो B.E.D. में भी 4 semester exam कराय जाते हैं, maximum universities के दुआरा उसी तरह से D.E.D. में भी 4 semester में exam कराय जाते हैं, universities के दुआरा अगर D.E.D. भी आप अगर करते हो तो कई जगा सिर्फ और सिर्फ साल में एक यी बार exam सोते हैं, ऐसा नहीं कि आपके साल में दो बार exam स हो जाएगा, बहुत सारी private universities available हैं, बहुत सारी private universities D.E.D.E.D. भी करवाती हैं, किसी तरह की assistance admission को लेकर आप चाते हो, आप हमसे contact कर सकते हो, हम आपको best to best university के बारे में बता ज़रू हैं, अब ये बहुत कम जो percentage लोग पास होते हैं सिर्टेट का, उसका reason बहुत बढ़ा यही ह तो कि आप ठीक से उसको पढ़ते नहीं है, घर पर उसको study का time देते नहीं है, और university या college में भी जाने के बाद भी आप classes attend करते नहीं है, ये बहुत बढ़ा reason है, और B.E.D.E.D. की एक तरफ चमम fees की बात करें, जो fees शुरू हो जाती है, 60,000 रुपे से लेकर 1,500,000 रुपे आपका हो जाएगा, बट आप जब private university की तरफ आप रुप करते हो, D.E.D.E.D. करने के लिए, तो fees आपको 70, 80,000 रुपे तक देनी पढ़ सकती है, 2 साल का complete D.E.D.E.D. course करने के लिए, वहीं दोस्तों, एक और हम बदलाव की बात करें, मतलब क्या difference होता है D.E.D.E.D.E.D. आपको प्री कोर्स करवाती है, उसकी जो validity है, आपको उसको चेक जुनू करना चाहिए, वो मानने है भी के नहीं, बहुत सारी उनिवस्टिया ऐसे ही कराएती है, D.E.D.E.D. करो या D.E.D.E.D. करो, दोनों के लिए ही, आपका 12th pass minimum होना चाहिए, किसी भी recognize board के साथ में, और आगर आप B.E.D.E.D. करने के लिए, ग्रेजूशन का होना जरूरी है, ग्रेजूशन भी आपको B.E.D. में admission मिल जाता है, बहुत सारी उनिवस्टिया के दुआरा बहुत सारी उनिवस्टिया ऐसे admission लेती है, इवन हरियाना में भी ऐसे admissions होते है, अगर आप Masters में 50% जादा marks लाए है, आपका admission हो जाएगा, बहुत सारी private universities भी इस तरह से admission ले लेती है, तो B.E.D होगा after graduation या Masters, और जो D.L.A.D. है या फिर हम बात करें D.A.D. की, वो होगा after 12th, पर दोनों ही तरह से university से किया, तो university recognize UGC पर लिस्टिट होनी चाहिए, UGC Act 1956 का क्या बोलता है, पढ़ लेना, साथ में के 12th किया है, तो वो भी valid board होना चाहिए, ऐसे ही कोई autonomous board ना हो, अब द देखो, ऐसा नहीं है कि आपके लिए कोई age gap लगा दिया जाए, पर हाँ, जो नौकरी करोगे आप, नौकरी के लिए जो आप अभी seated का exam दोगे, उसके लिए जरूर बात देता है, ऐसा नहीं होता कि कभी भी आप किसी भी वक्त जाकर आपने apply कर दिया और नौकरी के लिए आप शुरू हो गए, मतलब कि आपकी age है 60 years और अभी नौकरी आप सोच रहे हो, आपकी नौकरी लग जाए, ऐसा possible नहीं हो पाएगा, उसके लिए तो आपको दीखना ही होगा, जो दोस्तों अमीद करता हूँ, आज का हमारे वीडियो आपका अच्छा लगा होगा, इसी तरह की educational videos हम आपके लेकर आज सके सबसे पहले, बहुत बहुत शुक्रत हो जन्यवाद हमारी इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए